हेलो सब्सक्राइब आप लोग का स्वागत है और आज की रेक्न शुरू करते उससे पहले आपसे मैं माफिच चाहता हूँ वह इसलिए क्योंकि मैं आज आपसे कहा था कि मैं आपको सर्प्राइज दूँगा रियल मी वाला तो वह आपको आज नहीं मिलेगा वह आपको कल मिल आएगा और आज है हमारा डील्स डे तो आपको पता होगा मंडे थर्ज्टे में अच्छी डील्स लाता हो लेंगे इस बार फिजिकल डील्स लाया हो जी हां तो जरू से देख लिए ना ज्यादा मिस नहीं करते हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए 10,000 लाइक कर लिजिए औ कि आपको मेरे लेटेस वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से मिल जाए ये डील मुझे रखता है कि आप हाथ से बिल्कुल भी जाने मत देना लिंक नीचे आपको मिल जाएगी दूसरी डील यहाँ पर रिबॉक के सैंडल की है जो रेनी सीजन वाले सैंडल से अब यसे तो भी बारिश तो जा रही है लेकिन फिर भी आपको काम आ जाएगा 2000 रु निचे आपको जिसके एक्षुल प्रैस थी 800 रुपे अभी आपको सिफ 400 रुपे में मिल रहा है यह पोजिक्स के साथ में माइक भी मिल रहा है तो यह भी बहुत यह ची दिल्डिशन डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में देगा अब वहाँ पर जाएक इसको सब्सक्राइब कर दिया तो आप इसको चाहिए चाहर या पांच अक्टूबर से जाके पर्चिस कर सकते हैं तो यहां पर नोकिया की तरफ से खबर आडियो जैसे की मोटरोला ने हमें शॉक कर दिया वहां पर यहां पर हमें शॉक कर दिया नोकिया की 5.1 प्लस की प्राइस को रिवील करके जी हां कि यह जो प्राइस अखी है यह 5.1 प्रस की बहुत सही है अगर आपको इंटरेस्टेस्टेस्पोन में हीलियो का P60 है तो आप इसको जाके 1 अक्टूबर से जब वो परसेस कर सकते हैं तो यहाँ पर इंडिया के अंदर बताया तरह है कि जो 1 GB पेस के आपको maximum speed देता है यह 100 GB पेस मिलेगा इसमें ISRO का बहुत ही बड़ा हाथ है वो 2 सेटलेट यहाँ पर जो वो launch करेंगे इस साल और उसके बाद एक और करेगी अगले साल इसके दुआरा इंडिया के जो broadband की speed जाएगी वो 100 GB पेस तक की जो जाएगी वैसे internet users की base की बात करो तो इंडिया सेकंड लाज़ेस्ट पूरे वर्ल्ड में तो बहुत ही बड़ी बात है लेकि broadband penetration की बात करें तो वो 76 पे आता है तो यह पीछे लेकि 100 GB पेस की जब speed आ जाएगी जो self driving technology होती है इनकी accuracy को और enhance करेगा usually क्या होता है कि जो self driving car होती है इसको और सही तरीके से रास्ते में चलाने के लिए बराबर direction देने के लिए और हर चीज़ को maintain करने के लिए ये maps को develop करेगे और March 2019 तक कर यहाँ पर यह distribute करना शुरू करेगे usually यहाँ पर यह उन लोगों को देगे जो self driving cars को manufacture करते यह उन companies को मिलेगी ताकि उनको बनाने के बाद इसको use करने के लिए और map को develop करने के लिए जब रास्ते में गाड़ी चलती है तो आपको बहुत ही ज़्यादा help होगी यह मेरा हाथ में हूँ आपको नीदेखा सकता हो तो फोन वैसे काफी अच्छा है और मैंने इसके अनबॉक्सिंग को तो मैं एक ही चीज़ कहता हूँ बहुत अच्छी बैटरी है बहुत अच्छा कैमेरा है मैंने सैंपल स्टूटर पे और आपको मैंने बताया था अगर आप मुझे इंस्टेक्र टूटर पर फॉलो करते हैं बहुत अच्छी सैंपल्स आ रहे हैं सब कुछ अच्छा है मुझे यखीन नहीं हो रहा है वाखाई में क्या यह फोन ऐसा है मैं सीरियसली क्या रहा है मैं मजाग में मजाग क्या लावा अब unboxing देख लेना features देख लेना फिर आप बोलेंगे वाकरी में मतलब Xiaomi को तो यह तो डबाई छोड़ो तो यहाँ पर ओपो ने finally इंडिया के अंदर biggest e-sport event को जो वो announce कर दिया है जी हाँ इंडिया का biggest e-sport event ओपो ने finally announce कर दिया है PUBG के साथ में partnership करगी PUBG game जो Tencent game से यह developer से PUBG क उनके साथ में partnership क्या है जहाँ पर यह event 26 September से start होगा और 21 October तक जो वो चलेगा जिसके अंदर आपको PUBG की official website पर जाकि register करना पड़ेगा और 26 September से अगर आप select होते तो आप इसमें part ले सकते हैं यहाँ पर 10,000 teams होगी per team में यहाँ पर 4 लोग होने वाले हैं साथ में यहाँ यहा पर OPPO के F9 Pro के अंदर ही आपको यह game खिलना है, competition करना है और particular price भी यहाँ पर rewards रखे गए जो लोग ज्यादा kill करते हैं जो लोग ज्यादा कुछ करते हैं उनको भी separate इनाम यहाँ पर जो देखने को मिलेगा इसलिए OPPO ने PUBG के साथ में partnership इसलिए की ताकि उसके F9 Pro की publicity हो त जाकि register कर लिजी PUBG की website पे select होते हैं तो आप इसने पार्ट लेके मज़े ले लिजी और 50 लग भी ले लिजी तो यह पर Samsung की तरफ से काफी interesting खावर आड़ी और बताया जारे कि हो सकता है कि Samsung यहाँ पर OPPO और Huawei को पीछे छोड़ देगा और world की पहली company बन जाएगी जो आपक करकी यह बोला है कि Samsung का यह जो फोन आएगा आपको पीछी की तरफ चार वर्टिकल कैमेरे जो देखने को मिलेगे जी हां मतलब चार केमेर वाला फोन Samsung लेके आएगा यह उन्होंने confirmed किया है तो मतलब Samsung World की पहली company बनेगी जो officially इस फोन को launch करेगी उसके बाद हमें Nokia 9 मिलेग जिसमें आपको triple camera जो देखने को मिलने वाला है यह यहाँ पे India के अंदर कल बताया जारे कि officially launch हो जाएगा मुझे actually में एक invitation आया था event का जो 12 बजे होने वाला था तो मैं नहीं चापा हूँगा तो Samsung मुझे यह phone भेज रहा है A7 2018 वाला जी हां तो मुझे Thursday Friday तक मिलेगा तो इसी वीक में आपको उसकी unboxing मिल जाएगी देखते इसकी price यहाँ पे क्या होती है इस triple camera ले phone के camera कितना खास होता है यह तुम्हें आप लोगों इस वीक में ही बता दूँगा तो यहाँ पे OnePlus के तरफ से खावार आड़ी और OnePlus को यहाँ एक और जटका जो वह पढ़ चुका है जी हाँ यहाँ पे पहले इस company ने OnePlus को US में सूख करी थी अभी इस company ने OnePlus को Europe में भी सूख कर दिये क्योंकि OnePlus यहाँ पे जो Dash charger लेके आता है जो Dash charger OnePlus का यह actually में इस company OnePlus का जो वह trademark नहीं है यह नाम जो Dash है यह उस company का जिसने OnePlus को सूख करी थी वो company है Braggie एक technology company Munich Germany में बेश्ट है और उनने फिर से OnePlus को सूख कर दिया है बोला गया भाई यह काम तू मत कर यह मेरा नाम है इसी मेरा टेड मा कि अगर तो फिर से करेगा तो जहाँ जहाँ तुने अपने इस charger को बेचा है वहाँ वहाँ हम ते को जो सूख करेगे तो पहले जहाँ US अभी हुआ यूरॉप और क OnePlus का famous wallpaper आपको दिख रहा है बस यहीं आपको जिवो देखने को मिल रहा है वैसे कुछ मैंने आपसे पहले ही का था कि 6-60 इतना खास नहीं आएगा वही सेम मिलेगा hardware में ज्यादा तर मुझे लग रहा है बस आपको एक under display fingerprint scanner water drop notch वाली display मिलेगी हाँ और 3.5 mm को जिवो डिच भी करेगा अब क्या price में OnePlus लेके आता है शायद से OnePlus fingerprint scanner की under display fingerprint scanner की वज़े से अगर price बढ़ा देता है तो शायद से इस फोन जो प्रॉब्लम हो सकती है तो यहाँ पर फाइनली जो वह Indian government की बात WhatsApp ने सुन लिए और India के लिए उन्होंने अपना grievance officer को जो वह announce कर दिया है और वह है कोमल लहरी और यह क्या करेगी कि अगर आपको WhatsApp में कोई problem होती है तो आप directly उनको email कर सकते है 200 million से जाता user से सोचनो WhatsApp हर मईने active होते है और यह इतने सारे लोग email करेगे तो यह तो ऐसे हो जाएगी शायद से तो वैसे तो Facebook और Google की भी grievance office इंडिया में थे लेकिन WhatsApp accept नहीं कर कर सकते हैं कि आपको यह पहले बता कि जो GPS का इस्तेमाल आप आज करते हर जगह के लिए वह आपको यूजिली तो फ्री में ही यूज करने मिलता है लेगिन इसको operate करने के लिए 2,000,000,000.000 जो दिनके खर्चे होते हैं दिनके 2,000,000.000 बेजिए गर्चा होता इसको operate करने के पात के रेंड दूस यह भी खता है वह दो इमित करता आपको आज की रिटनूस पसनाए कि अगर आपको पसनाए तो आप जरूस इस वीडियो को लाइक करिए मैंसे आप लोग के लिए डेली रिटनूस आता होगा आप लोग को ऐसी अपड़ेट करता होगा मिलत आप सक लिए अप्ने वादे को साथ तिल नहीं विए ग्रेट दे और अल्वेस कीप स्मालें